हे दोस्तों, कैसे आप सब? आज हम लोग जानेंगे land mine कैसे काम करता है। दोस्तों, land mine को यूज़ होते हुए आपने मूवीज़ या फिर बहुत सारे सीरियल्स में देखा ही होगा, लेकिन आज हम लोग जानेंगे ये कैसे काम करता है। land mine एक विस्फोटक डिवाइस है जिसको ज़मीन में छुपाया जाता है। इसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है, ये इतना पावरफुल है, मजबूत से मजबूत टैंक, दुश्मन का बड़े से बड़ा सेना पलक झपकते ही टाटा बाय बाय ख़त्म हो सकता है। ये इतना सेंसिटिव होता है, इंसान इसके आसपास से भी गुजर जाए तो एक्सप्लोड हो जाता है। हमारे पास दो टाइप्स के land mine होते हैं, anti tank mine, anti personnel mine. Anti tank mine specially military द्वारा यूज़ किया जाता है। ये बड़े बड़े व्हीकल्स जैसे टैंक, बंकर्स, ट्रक इत्यादि को उड़ाने में यूज़ किया जाता है। anti personnel mine इंसानों या बड़ी सेना या ग्रुप ऑफ एनिमी को उड़ाने में यूज़ किया जाता है। माइंस का इतिहास काफ़ी पुराना है। माइंस का इस्तेमाल सन 1800 शताब्दी में अमेरिकन सिविल वार में यूज़ किया गया था। इसके बाद anti personnel mine का यूज़ वर्ल्ड वार टू में काफ़ी लार्ज स्केल में यूज़ किया गया था। इसके बाद वियतनाम और कोरिया जैसे देशों द्वारा भी इसे यूज़ किया गया था। इसे फर्स्ट गल्फ वार में भी यूज़ किया गया था। anti personnel mine को एंटी टैंक माइंस के पहले लगाया जाता है ताकि एनिमी जब एंटी tanks को हटाने आए तो पहले ही पर्सनल माइन से एक्सप्लोड हो जाए। माइंस का यूज़ अचानक हमले को रोकने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे बॉर्डर्स, कैंप्स या इम्पोर्टेंट ब्रिजेस में, ताकि उस पर्टिकुलर एरिया से दुश्मन आगे नहीं आ पाए। वर्ल्ड के 98 कंट्रीज हैं जिसके पास लैंड माइंस है। land mine के यूज़ से 15 से 20 हज़ार इंसान हर साल मारे जाते हैं। उनमें से 80% civilians ही होते हैं। चलिए अब जान लेते हैं land mine कैसे काम करता है। ये हिस्सा माइन का केसिंग है। ये इन्वायरमेंट के जो भी डिज़ास्टर्स हैं उससे प्रोटेक्ट करता है। ये जितने भी कंपोनेंट्स हैं उसको कंटेन करता है। ये पार्ट प्रेशर प्लेट कहलाता है। जब हम इसमें प्रेशर अप्लाई करते हैं तब धमाका होता है। आइए देखते हैं ये कैसे होता है। ये हिस्सा फायरिंग पिन कहलाता है। जब इसमें प्रेशर पड़ता है ये ट्रिगर्ड हो जाता है। इसका फ्यूज़ मैकेनिज्म इस तरह से बना होता है, प्रेशर पड़ते ही डिटोनेटर को टच करे, जिससे डिटोनेटर एक्टिव हो जाता है। डिटोनेटर्स के दो पार्ट्स होते हैं। ये अपर सरफेस बूस्टर चार्ज कहलाता है, बल्कि ये side surface detonator explosive charge कहलाता है। इनका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये हम थोड़ी देर में देखेंगे। इन दो मेन चार्ज में एक्सप्लोजिव भरा होता है, जो कि डिटोनेटर के बूस्टर चार्ज और डिटोनेटर एक्सप्लोसिव चार्ज के पार्ट से जुड़ा होता है। ये booster charge highly sensitive explosive होता है, जो बड़ी ही आसानी से एक्टिव हो जाता है। ये फिंगर पिन से इलेक्ट्रिक शॉक लेके डिटोनेटर एक्सप्लोसिव चार्ज में इलेक्ट्रिक शॉक देने का काम करता है। ये डिटोनेटर एक्सप्लोसिव चार्ज है, जो बूस्टर चार्ज से इलेक्ट्रिक शॉक लेके इन दोनों मेन एक्सप्लोसिव चार्ज को इलेक्ट्रिक शॉक देता है, जिससे हॉट गैस बनता है और इलेक्ट्रिक शॉक वेव से इन दोनों एक्सप्लोसिव मटेरियल में रिएक्शन होता है, जिससे धमाका होता है। ये प्रोसेस बहुत ही तेज़ी से होता है। मुझे पर्सनली लगता है अब आप ये पूरा प्रोसेस समझ गए होंगे, लैंडमाइन को क्यों यूज़ किया जाता है, कैसे यूज़ किया जाता है और किस चीज़ में लाया जाता है। अगर आप जानना चाहते हैं बुलेट क्या होती है, बुलेट कैसे चलती है और गोली लगने पर लोग क्यों मर जाते हैं, तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें करीब साढ़े आठ लाख व्यूज़ है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।